नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे जब हमारी गेहूं की फसल के ऊपर लगभग लगभग 10 से लेके 15 परसेंट बीस परसेंट बालियाँ बन करके आ जाती हैं, उस समय पर गेहूं की फसल के अंदर एक सबसे बड़ी समस्या आती है फंगस की समस्या। इस समय पर गेहूं की फसल के अंदर फंगस जो है लगभग लगभग 30 से लेके 35 परसेंट किसान भाइयों के खेतों के अंदर देखने को मिल जाती है। तो हमें किस तरीके से इस फंगस को कंट्रोल करना है जिससे कि हमारी आने वाली जो उपज है, जो हमारी पैदावार है, उसके अंदर हमें कोई भी कमी देखने को ना मिले। साथ ही साथ जो हमारी बाली के अंदर दाना है, इस दाने का जो साइज है वो अच्छी तरीके से बढ़ करके हमें मिले, एक अच्छी पैदावार हम कुल मिला करके ले पाएँ। बालियों का साइज भी लंबा रहना चाहिए, बालियों के अंदर वजन भी बनना चाहिए और बालियां जो है हमारी काफ़ी अच्छी तरीके से चमकदार भी बनी रहें। तो पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। इस वीडियो को यदि आप पूरा देखेंगे तो आपको एक सही और शानदार जानकारी मिल पाएगी। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं कि दाने का फुलाव हम किस तरीके से कर सकते हैं और फंगस से हम अपनी फसल को किस तरीके से बचा सकते हैं। तो यहाँ पर किसान भाइयों, आपको कुल मिलाकर के तीन स्प्रे का उपयोग करना है। इन तीनों स्प्रे की पूरी मात्रा मैं आपको बताऊंगा। इन्हें आपको लेना है और लगभग 130 से लेके 150 लीटर पानी के अंदर मिला करके आपको इसका स्प्रे करना है। बहुत ही अच्छे परिणाम आपको किसान भाइयों देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले जो आपको इसके अंदर स्प्रे लेना है वो लेना है किसान भाइयों बोरोन का। और बोरोन जो आप लेंगे वो लेंगे 20% वाला। 20% वाला बोरोन आप लेंगे तो इसके उपयोग करने से आपकी जो बालियां होंगी ये अच्छी तरीके से किसान भाइयों इनके अंदर दाने का भराव होता है, अच्छी तरीके से परमपरागण की क्रिया बनती है, जिससे जो हमारी बालियां होती हैं अच्छी तरीके से इनके अंदर दूध का भराव होता है और फिर हमें अच्छी पैदावार देखने को मिलती है। बोरोन की जो मात्रा किसान भाइयों यहाँ पर आपको लेनी है वो लेनी है 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। हमेशा ध्यान दें, 100 ग्राम से ज़्यादा की मात्रा आपको नहीं लेनी है, सिर्फ 100 ग्राम की मात्रा लीजिए। ये बिल्कुल सफिशिएंट मात्रा किसान भाइयों हमारी गेहूं की फसल के लिए रहती है। अब बात करते हैं हम दूसरे स्प्रे की कि आखिरकार हमें दूसरा स्प्रे कौन सा लेना है। तो दूसरा स्प्रे किसान भाइयों यहाँ पर आपको लेना है अमिस्टार टॉप। अमिस्टार टॉप आपको किसान भाइयों इसलिए लेना है क्योंकि अमिस्टार टॉप एक बहुत ही शानदार वाला, बहुत ही अच्छा वाला फंगीसाइड है। इसका उपयोग यदि हम अपनी गेहूं की फसल के अंदर करते हैं तो किसी भी तरह की कोई भी फंगस हमारी गेहूं की फसल के अंदर फिर नहीं लग पाती है। ये हमारी पैदावार को बढ़ाने में हमारी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो आपको अमिस्टार टॉप का उपयोग भी यहाँ पर कर लेना है। अगर आपको कोई और फंगीसाइड पसंद हो तो आप उस फंगीसाइड का उपयोग भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे अमिस्टार टॉप काफ़ी ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये लगभग आप ऐसा मान सकते हैं कि संसार का सबसे अच्छा फंगीसाइड आप इसे कह भी सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी गेहूं की फसल को ये फंगस से बचाने में हमारी काफ़ी ज़्यादा मदद किसान भाई यहाँ पर करने वाला है।
अब बात करते हैं अमिस्टार टॉप की हमें कितनी मात्रा अपनी गेहूं की फसल के अंदर लेनी है। तो 100 से लेके 120, 130 एमएल की मात्रा आपको अमिस्टार टॉप की लेनी होगी और इसे भी किसान भाइयों अपने उसी मिक्सचर के अंदर डालना है जिसके अंदर आपने बोरोन का घोल बनाया है। अगर आप इसका उपयोग कर लेते हैं तो फंगस का अटैक बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा और बोरोन होने की वजह से आपकी जो बालियाँ होंगी ये काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ करेंगी, दाने का फुलाव काफ़ी अच्छी तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं तीसरे स्प्रे की, लेकिन तीसरे स्प्रे से पहले मैं आपको बता दूं, खेत के अंदर पर्याप्त नमी आपको रखनी है। अगर खेत के अंदर नमी अच्छी तरीके से नहीं होगी तो दुनिया का कोई भी खाद आप डाल दीजिए, कोई भी स्प्रे आप कर दीजिए, अच्छे रिजल्ट आपको देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि खेत के अंदर नमी होनी बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। यदि किसी कीट का अटैक भी आपकी फसल के अंदर चल रहा है तो आपको किसी ना किसी कीटनाशक का उपयोग भी करना होगा और यदि कीटनाशक कीट का उपयोग नहीं चल रहा है, कीट आपकी फसल के अंदर लगा हुआ नहीं है, तो किसी भी कीटनाशक का उपयोग आप बिल्कुल भी ना करें। वही कंडीशन आपकी फंगस के ऊपर भी रहती है। यदि फंगस का अटैक है तभी फंगिसाइड का उपयोग करना है, अदरवाइज ना करें। बात कर रहे थे तीसरे स्प्रे की, तो तीसरा जो स्प्रे आप यहाँ पर लेंगे वो लेंगे किसान भाइयों sulphate of potash. Sulphate of potash का आप यहाँ पर उपयोग करेंगे तो ये हमारे तने को मजबूत करेगी, दाने को अच्छी तरीके से भरवाएगी, हमारी बालियों के अंदर वजन अच्छे से बनेगा, बालियाँ लंबी लंबी रहेंगी, चमकदार रहेंगी। तो बहुत सारे फायदे आपको सल्फेट ऑफ Potash के यहाँ पर मिलने वाले हैं। सल्फेट ऑफ Potash का मतलब है Npk जीरो जीरो पचास। तो इसकी जो मात्रा किसान भाइयों आपको लेनी है वो एक एकड़ खेत के लिए आपको लगभग एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको Npk जीरो जीरो पचास को भी लेना होगा। इस तरीके से टोटली आपके पास तीन स्प्रे बन जाते हैं। Npk जीरो जीरो पचास एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, बोरोन 20% लेना है किसान भैया आपको 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और अमिस्टार टॉप जो हमारा फंगिसाइड है इसकी मात्रा आपको लेनी है 120 से लेकर 130 एमएल प्रति एकड़ के हिसाब से। इन तीनों को आपको आ, आपस में आपको अच्छे से मिलाने के बाद लगभग 130 से लेके 150 लीटर पानी के अंदर इन्हें मिला लीजिए और मिलाने के बाद इनका स्प्रे आप अपनी फसल पे कर दीजिए। बहुत ही बेहतरीन वाले, बहुत ही शानदार अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों ये आपकी फसल के अंदर आपको निकाल करके देंगे। उम्मीद है मेरी ये जानकारी, मेरी ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को जय हिंद, जय भारत, जय किसान, वंदे मातरम।